जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय भीम आर्मी, जय आज़ाद समाज पार्टी। आज hathras को लेकर जो hathras में भी चल रहा है, क्योंकि टीवी पर और चैनल्स पे तो आप वो देखते हैं जो दिखाया जाता है, सच के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और मेरी ये जिम्मेदारी है कि मैं आपको सच से वाकिफ़ करा दूं। hathras में जो जो हुआ वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी चीज़ें तो आपने मेरे जाने के साथ साथ वहाँ देखी, किस तरह से वहाँ जो है भीम आर्मी की टीम ने काम किया, किस तरह से उस संघर्ष को आगे बढ़ाया। मैं अब बहुत ज़रूरी जानकारी आपसे शेयर कर देता हूँ। पहले तो कल 14 अक्टूबर है। 14 अक्टूबर 1956 बाबा साहब ने धम्म दीक्षा ली। बड़ा दिन है, परिवर्तन का दिन है, तो उसके लिए भी सब लोगों को बहुत बहुत मंगल कामनाएं। लेकिन अभी बात hathras की करेंगे तो लाइव की शुरुआत से पहले विश्व रत्न बाबा साहब अंबेडकर को नमन करते हुए, बहुजन समाज में जन्मे सभी संतों, महापुरुषों, गुरुओं को नमन करते हुए, छत्रपति साहू जी महाराज, शिवाजी महाराज, बिरसा मुंडा, राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले, पेरियार साहब, नारायण गुरु, शहीद भगत सिंह, उधम सिंह, मेरे आदर्श, मेरे गुरु, बहुजन नायक मान्यवर साहब श्री काशीराम, भगवान वाल्मीकि महाराज, संत श्रोमणी सतगुरु रविदास जी महाराज, गुरु नानक देव, संत कबीर, आप सभी के चरणों में नतमस्तक होते हुए आग पहले hathras पे बात करें। देखिए, hathras में जो चल रहा था आप सब लोगों को पता है किस तरह से पीड़िता का सही इलाज नहीं कराया गया, फिर इलाज के लिए एम्स बुलाया गया तो एम्स की जगह सफदरजंग भेज दिया गया, वहाँ अच्छा ट्रीटमेंट नहीं हुआ, फिर पीड़िता की डेथ हो जाती है। जो जानकारी के बाद जब पूरी जांच होगी तो हो सकता है कि उसके पीछे और भी कुछ चीज़ें निकल के आ जाएं। जैसे मैंने कहा कि मुझे शक है कि अलीगढ़ से डेड बॉडी को ही जो है सफदरजंग शिफ्ट किया गया हो, जनता के दबाव में, आप लोगों के दबाव में, और इसीलिए पीड़िता का शव जो है परिवार को नहीं देखने दिया गया। जिस तरह से मेरी मांग थी कि पोस्ट, मेरी क्या समाज की मांग थी कि पोस्टमार्टम दोबारा हो पैनल द्वारा, तो उसमें यह भी साबित हो जाता कि पीड़िता की डेथ कब हुई, तो सरकार को पे बहुत सारे सवाल खड़े होते, इसलिए तरह तरह की चीज़ें करके चीज़ें खराब की गई। आधी रात में परिवार के बिना मर्जी के शव जला दिया गया।
लेकिन उसी बीच ADG law and order Prashant Kumar का बयान आया था कि रेप नहीं हुआ, जबकि suprme court की गाइडलाइन है कि वो ऐसी टिप्पणी कर ही नहीं सकते। दूसरी बात, ये कोर्ट तय करेगा हुआ है नहीं हुआ है। जो बातें उन्होंने फैक्ट उसमें रखे कि स्पर्म नहीं था, तो मैंने उसका खंडन किया था कि, और मैं क्या आ, कोई भी लॉयर उसका खंडन करेगा कि रेप की जो परिभाषा है वो अब बदल चुकी है 2013 के बाद, निर्भया मामले के बाद रेप की परिभाषा बदल चुकी है पूर्ण रूप से। तो उसमें सब चीज़ें हैं, उसमें इंजरी भी है, उसमें और भी बहुत सारी चीज़ें जो कोर्ट के माध्यम से तय होंगी और पता लगेगा क्या क्या हुआ था। उसके बाद एक मीडिया ने परसेप्शन बनाना स्टार्ट किया। ये जो एडीजी लॉ एंड ऑर्डर का बयान था, ये भी जनभावनाओं को एक तरह से सहमति और असहमति बनाने के, लोगों के अंदर जो है लोगों को गुमराह करने के लिए मैसेज था कि लोगों में विरोध और आक्रोश जो चल रहा था पूरे देश में वो कम हो, लोगों को लगे कि ये झूठी घटना है और दलित इस तरह के काम ही करते हैं, हमेशा आरोप लगाते हैं। तो ये उनका एक जो है उस समय का एजेंडा रहा होगा जिस पे उन्होंने काम करते हुए कहा कि भाई रेप नहीं हुआ है। फिर एक मुद्दा आता है कि कॉल डिटेल मिली है, कुछ न्यूज़ चैनल ने चला कि कॉल डिटेल मिली है, तो इसका मतलब फिर पीड़िता का कुछ चैनलों द्वारा पीड़िता का ये पहली बार हुआ कि पीड़िता का चरित्र हनन किया जाने लगा, उसके परिवार को दोषी बनाया जाने लगा। मैंने इस पर अपनी बात भी रखी। फिर सरकार उसके अलावा एक और चीज आई कि यहाँ तो जातिगत दंगे कराने का प्लान था विपक्षियों का, पीएफआई का सौ करोड़ की फंडिंग हुई थी भीम आर्मी को। फिर मैंने उस पर भी बात रखी, मैंने दावा किया कि अगर एक रुपए का भी आरोप आप साबित कर देंगे तो मैं राजनीतिक संन्यास ले लूंगा या मुख्यमंत्री इस्तीफा दे दें। फिर उसके बाद उसमें नक्सल कनेक्शन आया। ये जो सारी बातें मैं आपको बता रहा हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ चीजों को डाइवर्ट करने के लिए, गुमराह करने के लिए और उस असल मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए, आरोपियों को बचाने के लिए। दूध का दूध और पानी का पानी होता चला गया। सर असल में क्या था कि सरकार बलि का बकरा ढूंढ रही थी, जो उन्होंने पहले सबीरपुर मामले में भी ढूंढा, दो अप्रैल में भी ढूंढा, वो बलि के बकरे ढूंढे किसके ऊपर ये सारा आरोप मंडकर सरकार जो है बच जाए और सरकार ये कहे कि देखिए ये सब चीजें जो हैं पहले से प्लांट थी, तैयार थी, सरकार के खिलाफ ऐसा माहौल बनाया जा रहा था। लेकिन सच ये है कि सरकार की नाकामी है। मैं और भी बहुत सारी बातें रखूंगा, लेकिन एक जरूरी सवाल जो मैंने आज किया है, मैंने मुख्यमंत्री को, uttar pradesh के मुख्यमंत्री को, ठाकुर अजय बिष्ट, अजय कुमार बिष्ट को एक पत्र लिखा है जिसमें मैंने उनसे सवाल किया है कि दो घटना को जिक्र किया है। जो एक घटना पहले हुई थी जिसमें मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन वो लखनऊ की घटना थी जिसमें जो काम करने वाले व्यक्ति थे वो एक एप्पल कंपनी में एक अधिकारी थे, रात में पुलिस द्वारा उनकी हत्या होती है। वो भी हमारी बहन थी, उस पीड़ित बहन को जो है दो दिन में सरकारी नौकरी मिलती है, चालीस लाख रुपए का मुआवजा मिलता है। लेकिन यहां देखिए इस घटना को लगभग एक महीना बीत चुका है, थोड़ी देर में चौदह तारीख हो जाएगी, चौदह तारीख की घटना थी, लेकिन ना तो नौकरी दी गई, ना आर्थिक मदद की गई, ना ही जो मुख्यमंत्री ने दावा किया था कि भाई आवास दूंगा वो भी नहीं किया गया। ऐसे मुख्यमंत्री ने सीबीआई का दावा किया था, सीबीआई को दो तीन दिन पहले जांच मिली है। तो मैंने पूछा कि कब देंगे, आप भेदभाव क्यों कर रहे हैं? न्याय सबके लिए समान है भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में, तो फिर आप ऐसा भेदभाव क्यों कर रहे हैं? आपने जो वादे किए कम से कम उनको तो पूरे कर दें। तो अपनी बात पे तो स्थिर रही जो आपने किया है। लेकिन मैं जो जरूरी बात आपसे कर रहा हूं ये है कि चलिए दलित समाज पे तो आवाज है बोलने वाली, मैं हूं और भी नेता हैं दलित समाज के, वो बोलते हैं, कुछ बैकवर्ड के लोगों पे भी है, माइनॉरिटी के लोगों पे कुछ नेता हैं वो बात रखते हैं। लेकिन एक बड़ा समाज यहाँ ऐसा भी जैसे निषाद है, प्रजापति है, पाल है, कश्यप है, धोबी है, सैन है, खटीक है, कुशवाहा है, उनके साथ भी ये जुल्म जाति होती है। जैसे एक कुशवाहा प्रधान जी की महोबा में हत्या की टीम द्वारा बताया गया, मैंने उस पर ट्वीट भी किया। ये जो सारी जातियां और इसके अलावा कुछ अन्य जातियां जो आपके संज्ञान में नहीं है, उन पर भी मैं ये कहना चाहता कि उनके साथ भी जुल्म जाति लगातार होती है, उनको भी जातिवादी व्यवस्था का शिकार होना पड़ता है, लेकिन उनकी कोई आवाज नहीं उठाता, क्योंकि बहुजन समाज में हम लोग जन्मे हैं, बहुजन समाज के महापुरुषों के आंदोलन को चला रहे हैं, तो हमारी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि हम इस आवाज को उठाएं और कम से कम इन सभी समाज को सुरक्षित महसूस कराएं, उनके अधिकारों के लिए लड़ाई को लड़ें। तभी बहुजन बनेगा जब हम ये सारे समाजों की लड़ाई को लड़ेंगे, जो बैकवर्ड के लोग हैं, जो माइनॉरिटी के लोग हैं, जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, शेड्यूल ट्राइब्स के लोग हैं। अब उन पे क्या-क्या हो रहा है ये मैं विस्तार से चर्चा करूंगा। पहले uttar pradesh पर चर्चा करते हैं। झांसी में एक घटना हुई है जो बड़ी शर्मनाक है। चित्रकूट में एक घटना हुई है, चित्रकूट की घटना मैंने ट्वीट भी किया है। दोनों घटनाओं के बताते हैं। एक घटना में हुआ क्या है कि एक बच्ची के साथ छह से सात लोगों ने रेप किया, पुलिस के पास एफआईआर के लिए गए, पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, वो उल्टा जो है आरोपी को बचाते रहे। जब उसको पीड़िता को लगा कि उसको न्याय नहीं मिलेगा तो उसने आत्महत्या कर ली। अब बच्ची तो नहीं रही है, सरकार, अब पुलिस के अधिकारी कर्मचारी कुछ भी करते रहे लेकिन बच्ची वापस नहीं आ सकती है। इस व्यवस्था ने, जिस व्यवस्था में योगी गवर्नमेंट है, उन्होंने उस बच्चे की जान ले ली। अब उसका जीवन कौन लौटाएगा? मुख्यमंत्री तो नहीं लौटा सकते हैं, सरकार भी नहीं लौटा सकती, पुलिस प्रशासन भी नहीं लौटा सकता, मैं और आप भी नहीं लौटा सकते। लेकिन ये हो क्यों रहा है? ये इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ क्राइम बढ़ रहे हैं और मुख्यमंत्री सत्ता में बैठे बैठकर जो है अपराधियों का संरक्षण करे। झांसी में एक घटना हुई जहां हॉस्टल का जो मामला था, जिसमें जो है एक बच्ची का के साथ जो ब्लैकमेलिंग की 10 से 12 लोगों ने रेप किया। लेकिन ये आपका दबाव है और माहौल बना हुआ है uttar pradesh में, घटनाएं तो हो रही हैं, अपराधियों के हौसले तो बुलंद है, लेकिन सरकार तुरंत प्रशासन के लोग कार्रवाई कर रहे हैं। लखीमपुर का एक मामला है जिसमें आ, बड़े दिक्कत आई है, जिसमें जो एक माँ बाप, एक बेटे को और उसके पिता को पीटा गया।
सर चित्रकूट का है, चित्रकूट का, जिसमें पीटा गया और पेशाब पिलाया गया। दलित समाज से हैं दोनों। उन्होंने कुछ दिन पहले जिन आरोपी ने किया उनकी एफआईआर भी कराने के लिए पुलिस से मदद मांगी, लेकिन पुलिस हाथ पे हाथ धर के सोचती रही। परिणाम ये हो गया उनको पीटा गया और उनका जो है सार्वजनिक अपमान किया गया। ये uttar pradesh में चल रहा है। uttar pradesh में अपराधों की बाढ़ आ चुकी है। सरकार ऐसे कहेगी विपक्ष का काम है और विपक्ष जो है राजनीति कर रहा है, लेकिन सरकार अपराध पर रोक नहीं लगा रही है। इसका खामियाजा जनता को भुगतना पड़ रहा है। बिहार की घटना है। बिहार में जो है एक महिला के साथ रेप हुआ है और रेप पीड़िता को बंधक भी बना के रखा गया। पांच, पांच छह, छह से सात लोग थे जिन्होंने रेप किया। एक उसके पीड़िता के जो बच्चा था उसको जो है उसकी भी हत्या कर दी गई। अभी एक खबर आई थी, मुझे कंफर्मेशन नहीं हुआ है कि मोतिहारी में हॉस्टल में जो है, जो एस सी एस टी का हॉस्टल है, उसमें हमला किया गया कुछ लोगों द्वारा, जिसमें तीन बच्चों को गोली लगी है। उनके हालात भी बहुत अच्छे नहीं है। मैं ये जिक्र आपसे क्यों कर रहा हूं, मैं अंत में इसका कंक्लूजन भी आपको दूंगा। मध्य प्रदेश की घटना है जहां भिंड में गोली मारी गई है, स्वर्णों द्वारा एक दलित व्यक्ति, एक नौजवान को गोली मारी गई है। ये मध्य प्रदेश का मामला। राजस्थान में आदिवासियों के साथ जो हो रहा है, आदिवासी छात्रों का, उनकी हक की लड़ाई में जिस तरह वहां की, मुझे एक मिनट लगेगी बस दीजिए, मैं इसको थोड़ा सा, हाँ वो नेटवर्क की थोड़ी दिक्कत थी तो दिक्कत आ रही थी। तो मुझे जो मैं आपसे बात कर रहा था कि राजस्थान में जो मामला हुआ है जो आदिवासी भाइयों के साथ है, जिसमें उनकी मांग के बा के साथ जो है मांग तो पूरी नहीं हुई, उनको बदले में उनको लाठी मिली है, उनको मुकदमे मिले हैं और बहुत सारे लोग जेल में हैं। ये राजस्थान का मामला। हरियाणा में लाडवा गांव में एक मामला हुआ है, उससे पहले भी दो तीन रेप के मामले हुए थे झज्जर में। एक लाडवा में एक हत्या की गई है, पुलिस के, के पास जो है पीड़ित परिवार ने अपील लगाई, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। बाद में उस पहले अपहरण हुआ था, फिर हत्या हुई। ये मैं सब चीज़ें आपको इसलिए बता रहा हूं कि सरकार किसी की हो, कोई प्रदेश हो, घटना लगातार हो रही है, अपराध चरम पे है। और एक तरह से जो है जो बहुजन समाज के लोग हैं, दलित हैं, बैकवर्ड हो हैं, माइनॉरिटी के लोग हैं, शेड्यूल ट्राइब के लोग हैं, उनके साथ ये घटनाएं ज़्यादा हो रही है क्योंकि उनकी सत्ता में भागीदारी नहीं है। और कांशीराम साहब कह, कहा करते थे कि जिनका राज नहीं होता उनकी बहनों पर अत्याचार भी होते हैं, उनकी हत्याएं भी होती हैं, उनके अधिकार भी छीनते हैं। तो इसलिए इन सबसे मुक्ति के लिए आपके पास अच्छा रास्ता है कि आप राज ले आएं। मैं धन्यवाद करता हूं उन सभी कार्यकर्ताओं का, जहां जहां election है वो जो लोग काम कर रहे हैं, जो मेरे एक बार कहने के बाद जो है अपने कैरियर की परवाह नहीं करते, मुकदमों की परवाह नहीं करते, लाठी की परवाह नहीं करते, जेल की परवाह नहीं करते और ईमानदार से इस लड़ाई को लड़ रहे हैं। आपको मैं धन्यवाद करता हूं कि आप हैं तो मैं हूं।
और मैं आपसे ही हूं, क्योंकि किसी भी संगठन की जो रीढ़ है वो उसके कार्यकर्ता होते हैं। मुझे गर्व है कि भीम आर्मी और आजाद समाज पार्टी पे के, के जैसे कार्यकर्ता किसी संगठन पे और किसी दल पे नहीं है, जिन्होंने पिछले छः साल की पाँच साल की मेहनत में भीम आर्मी को एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन का जो है दर्जा प्राप्त करा है, जहां दुनिया में भीम आर्मी को जाना जाता है, वो आपके काम से जाना जाता है। और इस तरह से आज़ाद समाज पार्टी का लगातार काम आगे बढ़ रहा है। अभी बुलंदशहर पे जो टीम लगी मैं उनका भी सभी का धन्यवाद करता हूं, नौजवानों का धन्यवाद करता हूं। जैसा मैंने कहा कि आपने जो ताकत मुझे दी है, जिसके दम पे यहाँ जहाँ इतना भेदभाव है, जहाँ इतने संसाधनों वाली पार्टियां हैं, सब कुछ है, वहाँ आपकी पार्टी जो है वो भी अपनी अपना जो है अपना दम रखती है और अपनी बात कहती है, उसको भी मौका मिलता है। मेन स्ट्रीम मीडिया के लोगों को उनको सुनना पड़ता है, उनकी बात रखनी पड़ती है, तो ये आपका दम है। तो ऐसे तमाम कार्यकर्ताओं को मैं हृदय के से आभार प्रकट करता हूँ। जैसा मैंने कहा कि कार्यकर्ता ही जो हैं संगठन की पार्टी की रीढ़ होते हैं, आप मेरी ताकत हैं सबसे बड़ी। तो जिनसे मैं बात नहीं कर पाता हूँ या जिनसे बात करता हूँ, सभी का धन्यवाद करता हूँ कि जो ताकत आपने मुझे दी है, जिसकी वजह से आज मैं आ, बड़ी कोशिश करता हूँ कहीं भी अन्याय और उन मुद्दों को उठा के जो है उनमें न्याय दिलाने का प्रयास करूँ, चाहे ट्विटर के माध्यम से, फ़ोन करके, चाहे वहाँ फिजिकली जाके, और जहाँ मैं नहीं जा पाता वहाँ आप लोग जाकर जो हैं इस कमी को पूरा करते हैं। तो ऐसे सभी कार्यकर्ता पदाधिकारियों को बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। लेकिन एक ज़रूरी बात आपसे मुझे आज कहनी है, चाहे देश का कोई प्रदेश हो, लेकिन जुल्म जाति अत्याचार कम नहीं हो रहा है। इसे आप रोक सकते हैं, इसे आप ख़त्म कर सकते हैं। हम बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी की संतान है, उनके उनका खून है। उन्होंने इलाज किया है, जैसे उन्होंने इलाज किया था कि रानी का पेट काट चला हूँ, अब राजा जो है आपकी वोट से तय होगा। इन सारी बीमारियों का एक इलाज है जिसको सत्ता कहते हैं। मान्यवर काशीराम साहब ये कहते थे कि बाबा साहब ने कहा पॉलिटिक्स द मास्टर की, सभी तालों की चाबी है सत्ता। अगर सत्ता आपके पास है तो आप परिवर्तन कर सकते हैं। और काशीराम साहब ये कहते थे कि आपको जो तमाम परेशानियां, चाहे रोजगार की हो, चाहे पढ़ाई की हो, चाहे वो हेल्थ की हो, चाहे और किसी तरह के अधिकारों की हो, चाहे सुरक्षा की हो, ये तमाम तरह की जो परेशानियां हैं उसके लिए, जिसके लिए आप रोज परेशान होते हैं, सुबह शाम सोचते हैं ये कैसे होगा वो कैसे होगा, अगर आप वोट की वैल्यू को समझ के सत्ता में स्थापित हो जाएं तो वो दिन दूर नहीं कि अपनी सारी परेशानियों को आप हल कर सकते हैं। ये जो तानाशाही सरकार uttar pradesh में पिछड़ों पे, मुसलमानों पे, किसानों पे, मजदूरों पे जुल्म करने वाली केंद्र की सरकार और uttar pradesh की सरकार का भी अंत होगा।
और ये अंत जो है वो आज़ाद समाज पार्टी करेगी, ऐसा मुझे आप लोगों के भरोसे भरोसा है। मेरा ये दृढ़ विश्वास है कि अगर आप ईमानदारी से और अपने लक्ष्य को गौर से सुनिए, अपने लक्ष्य को, अपने गोल को आपस के विवाद में ना पड़ के, आपस के किसी तरह के लालच में ना पड़ के, किसी की बातों में ना आके, अगर आप अपने गोल पे लक्ष्य निर्धारित हो जाएं, आप अपने लक्ष्य को तय कर लें कि हमें uttar pradesh में सरकार बनानी है और हमें अन्य प्रदेशों में भी सरकार बनानी है और हमें देश में भी सरकार बनानी है, आप ये तय कर लें, आप लक्ष्य बना लें कि किसी भी कीमत पे हमें आपस की लड़ाई, आपस के किसी तरह के आपस के मुद्दों में ना पड़ के सिर्फ अपने गोल पे जो है अपनी मछली की जैसे आंखें जो है अपनी मछली की तरह जैसे जो लक्ष्य होता है उस पर केंद्रित करनी है, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो दिन दूर नहीं कि आप लोग सत्ता में होंगे। और जब आप लोग सत्ता में होंगे तो ये तमाम तरह की जो बीमारियां हैं इनका परमानेंट इलाज हो जाएगा। जैसे जड़ कहते हैं ना, जड़ से इलाज, तो मुझे भरोसा है कि आप लोग कर सकते हैं। मुझे कल एक छोटी बहन ने पूछा तो कि आप युवाओं को क्या संदेश देना चाहते हैं। मेरा संदेश यही है कि आप मुझसे सीख सकते हैं कि अन्याय अत्याचार के खिलाफ कैसे लड़ना है, हक के लिए कैसे लड़ना है, किस तरह निडर होकर जो है बिना किसी स्वार्थ के समाज के को न्याय दिलाने के, समाज के अधिकार सुरक्षा करने के लिए हमें संघर्ष करना है, ये आप मुझसे सीख सकते हैं। किस तरह से आपको बहनों के स्वाभिमान की सुरक्षा करनी है, किस तरह से आपको बहनों के साथ कंधे से कंधा मिला, कंधे से कंधे मिलाकर खड़े होकर उनको एहसास कराना कि वो अकेली नहीं, हम सब लोग उनके साथ हैं। तो मुझसे आप यही सीख सकते हैं किस तरह से आप छल कपट की, धन बल की राजनीति को त्याग कर ईमानदारी की, उद्देश्य की, मुद्दों की और अपने महापुरुषों के आंदोलन को आगे बढ़ाने की राजनीति को जिंदा रख सकते हैं। किस तरह से आप ना रुकते हुए, ना झुकते हुए, ना बिकते हुए इस समाज में जो है एक पहचान बना सकते हैं, ये आप मुझसे सीख सकते हैं। लेकिन मैंने जैसा कहा कि मुझे भरोसा है, जैसा भरोसा आपको मेरे ऊपर है, ऐसे मुझे भरोसा आपके ऊपर है कि आप आने वाला कल हैं और आप इस देश में बहुजन समाज को दोबारा सत्ता में स्थापित करेंगे। मान्यवर कांशीराम जी का सामाजिक परिवर्तन, आर्थिक मुक्ति का आंदोलन, बाबा साहब का जो सपना था कि बहुजन समाज शासक बने, उसको पूरा करेंगे। ऐसी मेरी बहुत बहुत मंगल कामना। मैं फिर सभी कार्यकर्ताओं का, पदाधिकारियों का, अपनी बहनों का, माताओं का आभार प्रकट करता हूँ। ऐसे ये प्यार और आशीर्वाद बना के रखिए और ऐसे ही संघर्ष करते रहिए। आप जान लीजिए कि एक सीधी लाइन में बात कही जाती है कि जितना मजबूत संघर्ष होगा, जितनी कुर्बानी होगी, उतनी सफलता होगी। तो इतनी शिद्दत से जो आपने आज तक काम किया है, इतनी मेहनत से जो आपने काम किया, इतनी ईमानदार से जो संघर्ष युवाओं ने किया है, उसको मैं सलाम करता हूं। मेरा नीला सलाम आपको। मेहनत इतनी चुप्पी से करो कि सफलता शोर मचा दे।
इसी बात के साथ मैं आपसे जो है आज के लाइव को ख़त्म करता हूँ। नज़र बना के रखिए सभी मामलों पे, क्योंकि सरकार आपको न्याय नहीं देगी। और अगर आप अगर सवाल नहीं करेंगे तो मुझे लगता है कि अन्याय की जो अन्याय जो बढ़ रहा है वो और बढ़ जाएगा और न्याय की जो आवाज़ है वो दब जाएगी। तो सभी चीज़ों पर ध्यान बना के रखिए, मीडिया से लेके कोर्ट के ऑर्डर से लेके सब चीज़ों पर ध्यान बना के रखिए, क्योंकि अभी आप सत्ता में नहीं, जिस दिन आप सत्ता में होंगे मुझे लगता है कि फिर जुल्म जाति अन्याय जड़ से खत्म हो जाएगा। जय भीम, जय भारत, जय संविधान। और 14 अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन की जिसमें तथा बाबा साहब ने, परम पूज्य बाबा साहब ने धम की दीक्षा ली थी, उसकी बहुत बहुत मंगल कामना है सभी लोगों को। जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय भीम आर्मी, जय आजाद समाज पार्टी।
national Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।